नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल पे। आज मैं आप लोगों के साथ साझा करूंगी aam ka Panna recipe. एक बार मेरे तरीके से aam ka Panna बनाइए जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होएगा और बिना किसी झंझट का आसानी के साथ बन जाने वाला यह recipe है। तो एक बार इस तरीके से अवश्य बनाइए और इन्जॉय करिए। aam ka Panna बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आम को तोड़ लिया था, घर का ही आम है। अब इसको छिलनी के सहायता से इसका छिलका हटा लेंगे इस तरह से। देखिए, सबका मैंने छिलका हटा लिया है। और यहाँ पर मैंने लिया है पुदीना। आम को अच्छे से धुलकर साफ़ कर लेंगे इस तरह से और इसका पानी निकाल लेंगे। अब डालेंगे थोड़ा से पानी और इसे बॉयल होने के लिए रख देंगे। 10 से 12 मिनट में आम अच्छे से बॉयल हो जाते हैं। ये देखिए, अब आम अच्छे से उबलना शुरू हो गया है, थोड़े ही देर में पक जाएगा। इधर इसमें कुछ मसाले तैयार करेंगे, जिसमें लिया है हरा मिर्च, लहसुन और पुदीना पत्ता। इन सबको डालेंगे मिक्सर जार के अंदर और लेंगे एक चौथाई चम्मच जीरा और डालेंगे थोड़ा से पानी और इसको ग्राइंड कर लेंगे इस तरह से। यदि यह aam ka Panna recipe आपको पसंद आए तो हमारे चैनल को like, share और subscribe करना ना भूलें। ये देखिए, इधर आम भी अब लगभग 70 से 80% कुक हो चुका है। अब गैस को बंद करेंगे और इसे ठंडा कर लेंगे और इस तरह से हाथों के मदद से इसको इस तरह से मैश कर लेंगे अच्छे से। इसके गुठली को निकाल कर फेंक देंगे। गर्मियों में aam ka Panna बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है और सब लोग बहुत ही अच्छे से इसको पीना चाहता है। ये देखिए, ये थोड़ा जो मोटा-मोटा पल्प था इसको भी डालेंगे मिक्सर जार के अंदर और इस तरह से ग्राइंड कर लेंगे और इसको ट्रांसफ़र करेंगे आम वाले बॉल के अंदर। अब डालेंगे इसमें थोड़ा से पानी, थोड़ा-थोड़ा करके पानी इसमें मिलाते जाएंगे। इस तरीके से बना हुआ aam ka Panna बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। अब इसमें ऐड करेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और काला नमक स्वाद के अनुसार डालेंगे और डालेंगे पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब थोड़ा सा डालेंगे प्लेन नमक और अच्छे से मिक्स करेंगे और कलछुल की सहायता से इसे अच्छे से चला कर मिक्स कर लेंगे। अब इसको सर्व करेंगे। सर्व करने के लिए यहाँ पर मैंने ग्लास लिया है। तो एक बार इस तरीके से कच्चे aam ka Panna बनाइए जो बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है और गर्मियों के सीज़न में बहुत ही ज़्यादा स्वास्थ्यवर्धक होता है।
और सब लोग बहुत ही ज़्यादा पीना पसंद करता है। अब इसे पुदीने के पत्ते से गार्निश करेंगे। लास्ट में डालेंगे आइस का क्यूब और इसे सर्व कर लेंगे। यदि यह recipe पसंद आए तो हमारे चैनल को लाइक और शेयर करना न भूलें। ये देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया हुआ है पन्ना का।